Welcome back to the channel Srishti study point. और आज हम बात करेंगे संविधान की, यानी कि हमारे भारतीय संविधान की। और भारतीय संविधान से संबंधित दो वीडियो चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड हैं, आप जाके देख सकते हैं। जी हाँ, एक प्रस्तावना की और दूसरी संविधान के भाग की। उसी से संबंध में आपको रिमाइंड करा दूं कि हमारे भारतीय संविधान में तीन सौ पचानवे अनुच्छेद हैं, बाईस भाग हैं और बारह अनुसूचियां हैं। याद रखिएगा, इन्हीं बारह अनुसूचियों के विषय में आज हम बात करेंगे। और बारह अनुसूचियों में आपको मैं बता दूं, मूल संविधान में हमें बारह अनुसूचियां नहीं थीं। हमारे मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां थीं? जी हाँ, मूल संविधान में हमारे यहाँ केवल आठ अनुसूचियां थीं, यानी कि भारतीय संविधान की बात हो रही है तो केवल आठ अनुसूचियां थीं। चार बार संविधान संशोधन हुए, फिर टोटल बारह अनुसूचियां हो गई। इन्हीं पूरी बारह अनुसूचियों के विषय में मैं आपको विस्तृत जानकारी दूंगी दोस्तों। वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करके जाइएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपनी बात को ज़्यादा आगे नहीं बढ़ाते हुए स्टार्ट करते हैं कि पहली अनुसूची में आखिर क्या है। तो यहाँ देखिए, पहली अनुसूची आपके सामने है। पहली अनुसूची में है हमारे देश के बारे में, उसके अट्ठाईस राज्य और साथ साथ उसके केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में। कितने प्रदेश हैं केंद्र शासित? वो हैं आठ। तो यानी कि अट्ठाईस राज्य और उनके केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में बात है। पूरा इस पहली अनुसूची में दिया हुआ है। और राज्यों के जो क्षेत्रीय अधिकार हैं वो शामिल हैं इसमें। राज यानी कि राज्य को कितना बड़ा करना है, कितना छोटा करना है, राज्य के कितने हिस्से करने हैं, राज्य का हिस्सा करना है नहीं करना है, बस ये केंद्र सरकार यानी कि संसद कर सकती है इसे। और राज्य का क्या है कि राज्य बस अपना उनके पास प्रस्ताव भेज सकता है कि हम ऐसा चाह रहे हैं। फिर वो संसद में अगर पारित हो जाता है तो राज्य के टुकड़े होने चाहे तो दो टुकड़े हो जाते हैं। अगर राज्य का क्षेत्र विस्तार होना चाहे तो क्षेत्र विस्तार हो जाता है। तो इस चीज़ को याद रखिएगा, ये पहली अनुसूची में दिया है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, है ना। अब बात करते हैं इसमें आगे और क्या हुआ है। इसमें एक बात और याद रखिएगा, सिक्सटी नाइन्थ संविधान संशोधन के द्वारा हमारी दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र घोषित किया गया था। इस चीज़ को याद रखिए क्योंकि ये क्वेश्चन अक्सर आता है और इस क्वेश्चन में कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसमें तीन क्वेश्चन बन सकते हैं। दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी कौन से संविधान संशोधन से घोषित हुई, कौन सी अनुसूची में है, फिर उस अनुसूची का ये भी पूछ सकते हैं कि उसमें कौन कौन से अधिकार क्षेत्र शामिल हैं। तो इस चीज़ को याद रखिएगा। अब बात करते हैं दूसरी अनुसूची की। तो दूसरी अनुसूची है वेतन भत्ते के बारे में और पेंशन, लेकिन किसके? हमारे नहीं, जी नहीं, हमारे नहीं, इसमें जो भी हैं वो हमारे देश को चलाते हैं, उनसे संबंधित है। हमारे देश के जो सर्वोच्च पद पर बैठे हैं, यानी कि हमारे राष्ट्रपति जी, राज्यपाल, राज्य के सर्वोच्च पद है उनके पास, लोकसभा अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, राज्यसभा के सभापति, उपसभापति, विधानसभा अध्यक्ष, उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, कैग, इन सब के वेतन भत्ते और पेंशन का उल्लेख है। इस चीज़ को याद रखिएगा दोस्तों। दूसरी अनुसूची वेतन, यानी पहले में हम अपना देश, फिर देश के बाद जो लोग उस देश के प्रति सजग होंगे, उस देश के प्रति समर्पित होंगे, हम भी समर्पित हैं, ऐसा नहीं है, उनकी वेतन कितना होना चाहिए उससे। फिर उसके बाद वेतन के बाद शपथ के बारे में बात आएगी। तो शपथ के बारे में जब बात करेंगे तो वो बात है तीसरी अनुसूची की। तीसरी अनुसूची में शपथ का उल्लेख है। अब किस किस का शपथ लेनी है इसके बारे में इसमें साफ दिया है। भारत के जो केंद्रीय मंत्री हैं, लोकसभा चुनाव के उम्मीदवार, संसद सदस्य, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, राज्य मंत्री, राज्य विधानमंडल चुनाव के उम्मीदवार, राज्य विधानमंडल के सदस्य और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश। तो ये सब जो हैं शपथ लेते हैं कौन सी अनुसूची के तहत? तीसरी अनुसूची के तहत। पूरी जानकारी उसमें दी होगी, कैसे शपथ लेना है, कौन शपथ किसे दिलाएगा, ये सब। अब आ जाते हैं चौथी अनुसूची के बारे में। यहाँ पे बहुत सारी अनुसूचियाँ आपको दिख रही हैं, सब के बारे में बात करेंगे। चौथी अनुसूची राज्यसभा की सीटों का उल्लेख उल्लेख करती है कि हर राज्य से राज्यसभा में कितने उम्मीदवार जाएंगे, उनकी जनसंख्या के अकॉर्डिंग जाते हैं। तो पूरी राज्यसभा में कितनी सीटें किस किस राज्य को आवंटित होंगी, तो ये सब उल्लेख जो है वो चौथी अनुसूची में है, याद रखिएगा। अब बात करते हैं पांचवी अनुसूची की। पांचवी अनुसूची में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के क्षेत्रों का प्रशासन, वहाँ क्या नियम होने चाहिए, क्या सब कुछ होना चाहिए, उन सब के बारे में उल्लेख है पांचवी अनुसूची में। अब आते हैं बहुत इंपॉर्टेंट अनुसूची, जी हाँ, छठी अनुसूची। ये जो है वो इसलिए है क्योंकि यहाँ पर जो हैं आदिवासी लोग ज़्यादा होते हैं, असम, त्रिपुरा, मेघालय और मिजोरम, और आपने ट्राइब्स यहाँ पे बहुत सारे होते हैं, जनजातीय समूह जो होते हैं आपने देखे होंगे, है ना। तो जैसे मेघालय में गारो खासी जयंतियाँ करके हैं, इस तरह से आपको पता होगा। तो इन्हें हम ए एम टी एम भी कहते हैं, बहुत से लोग ए एम टी एम यानी कि अस, आ, ए, इसको फिर से मैं लिख देती हूँ दोस्तों, ये है ए एम टी एम, तो ये है यानी कि असम, मेघालय, त्रिपुरा एम मिजोरम, ऐसे करके है ये। कुछ लोग ए टी एम स्क्वायर भी करते हैं, जैसे ए टी एम याद रहे इसके ऊपर स्क्वायर लगा देते हैं। आप किसी भी तरह से याद कर सकते हैं। उनसे संबंधित जनजाति जो ट्राइब्स होते हैं ना, उनसे संबंधित प्रशासन, क्योंकि इनके जो अपने संस्कार होते हैं, अपने जो नियम होते हैं, अपनी संस्कृति होती है, उसको ये बिल्कुल किसी को छूने नहीं देना चाहते हैं, उसको ख़राब नहीं करने देना चाहते हैं। तो इसलिए इनके बिल्कुल अलग नियम कानून बनाए गए हैं, इनसे संबंधित अलग बहुत सी शर्तें हैं। तो वो छठी अनुसूची में याद रखिएगा, छठी अनुसूची इनके विषय में। अब बात करते हैं सातवीं अनुसूची, बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे संबंधित एक शॉर्ट्स मेरे चैनल पर अपलोड भी आप जाके देख सकते हैं। केंद्र और राज्य के बीच शक्तियों का बंटवारा, कौन किस क्षेत्र में काम करेगा, कौन किस क्षेत्र में नियम बनाएगा, कौन किस क्षेत्र में अपने अधिकार को बना कर रखेगा। तो जी हाँ, तो इससे संबंधित तीन अनुसूचियां तैयार की गई, माफ़ कीजिएगा, तीन सूची तैयार की गई। तीन सूची कौन सी तैयार की गई? संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। इनके विषय में आपने जरूर सुना होगा दोस्तों, और यहाँ पर भी मैं आपको बता देती हूँ। जी हाँ, देखिए तीनों सूची आपके सामने आ गई, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। संघ सूची में जब संविधान लागू हुआ था तो सत्तानवे विषय थे, इसको याद रखिएगा, जिन्हें बढ़ाकर सौ विषय कर दिए गए, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। और किस किस विषय पे संघ सूची अपने नियम बनाती है, अपना अधिकार रखती है। सबसे पहली बात, वो राष्ट्रीय हित के विषय होते हैं, जैसे कि विदेश नीति, रक्षा, युद्ध, रेल, डाक, मुद्रा, बैंकिंग आदि ये विषय सौ विषय हैं, ये कुछ ही विषय यहाँ पे बता रही हूँ। अब बात करते हैं राज्य सूची की। जब संविधान लागू हुआ था तो इसके छियासठ विषय थे, ज़्यादा बड़े हुए थे, उन्हें कम किया गया, कितना कर दिया, इकसठ, कि तुम्हारे पास बहुत अधिकार हैं, कुछ अधिकार इनको दो, कुछ केंद्र को दे दो यानी कि संघ सूची में दे दो, कुछ समवर्ती सूची में दे दो। समवर्ती सूची में इसलिए दे दो क्योंकि समवर्ती सूची में राज्य और केंद्र दोनों का अधिकार होता है। यहाँ पर हम अभी बात कर रहे हैं राज्य सूची की। राज्य सूची में केवल राज्य का अधिकार होता है, उसके पास इकसठ विषय हैं वर्तमान में, पहले छियासठ थे। जो विषय कुछ ऐसे हैं, पुलिस, जेल, स्थानीय शासन, कृषि, ये विषय इनके पास हैं, याद रखिएगा। इसके साथ साथ ये राष्ट्र, इस राष्ट्रीय हित के विषय तो हैं, लेकिन इतने इंपॉर्टेंट नहीं होते जैसे विदेश नीति और रक्षा, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट विषय हैं, तो ये राष्ट्र, ये संघ के पास हैं। अब आते हैं समवर्ती सूची के बारे में। जब संविधान लागू हुआ था तो केवल सैंतालीस विषय थे इनके पास, इनके बढ़कर बावन हो गए। तो इसका मतलब समवर्ती और संघ में बड़े हैं, लेकिन राज्य में विषय कम हुए हैं। और इनके जो विषय हैं वो विवाह, तलाक, शिक्षा, ये सब हैं। और इसमें ये होता है समवर्ती सूची में, याद रखिएगा, इसमें राज्य और केंद्र दोनों अपने नियम बना सकती है, लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है जिसे ध्यान रखिएगा, अगर केंद्र ने नियम बना दिया तो उसे राज्य मना नहीं कर सकती, उसे मानना ही पड़ेगा। इस चीज़ को याद रखिएगा। ये क्वेश्चन अक्सर आता है और हम लोग सोचते हैं समवर्ती सूची में दोनों का बराबर अधिकार है, होता बराबर है, लेकिन केंद्र हमेशा सर्वोपरि है। तो याद रखिएगा वर्तमान में कितने विषय हैं, सौ विषय संघ सूची में, इकसठ विषय राज्य सूची में और समवर्ती सूची में बावन विषय। इस चीज़ को याद रखिएगा। अब बात करते हैं आठवीं अनुसूची की। इसके बारे में मैं पहले भी, मेरे पास एक अपलोडेड वीडियो है शॉर्ट, उसको जाके देखिएगा, बहुत अच्छी वीडियो है कि आठवीं अनुसूची में टोटल कौन-कौन सी भाषाएं हैं। मैं यहाँ पे आपको टोटल भाषाएं और उनके संबंधित जो संशोधन हुए उनके बारे में बताऊंगी। भाषा बाईस भाषाओं का उल्लेख है आठवीं अनुसूची में, बहुत इंपॉर्टेंट है।
और मूल रूप से याद रखिएगा, जब हमारा संविधान लागू हुआ था तो केवल चौदह भाषाएं थी, बाद में बाईस हो गई, यानी कि चौदह से बाईस भाषाएं हुई हैं। याद रखिएगा इस चीज़ को, क्योंकि क्वेश्चन अक्सर आता है। और बाईस भाषाएं कैसे हुई? जी हाँ, तीन बार संविधान संशोधन हुआ, उसके द्वारा ये चौदह से बाईस हुई। अब कौन कौन से संविधान संशोधन हुए उनके विषय में बात कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए 1967 में ट्वेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट हुआ, यानी कि उन्नीस सौ सड़सठ में इक्कीसवां संविधान संशोधन हुआ, जिसमें सिंधी जोड़ी गई। तो आप ऐसे याद कर सकते हैं, सात में से छः गए, एक बचा, एक ही भाषा जोड़ी गई। और ये सिक्सटी सेवन यानी कि सेवन में से छः को आप माइनस करके ऐसे रट सकते हैं। और इक्कीसवां एक इसके भी लास्ट में है, तो ऐसे याद कर सकते हैं, इक्कीसवां संविधान संशोधन था, सिंधी भाषा जोड़ी गई, याद रखिएगा। यानी कि अब चौदह से कितनी हो गई, पंद्रह भाषाएँ हो गई। उसके बाद उन्नीस सौ बानवे में इकहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ। उन्नीस सौ बानवे में भी आप ऐसे याद करके रख सकते हैं, मैं आपको बता दूं, यानी कि नौ में से दो गए तो कितने बचे, सात, ऐसे याद कर सकते हैं। इकहत्तरवां समय, ये इकहत्तर में सात लिखें, इकहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ। इसमें कितनी भाषाएं जोड़ी गई, तीन, मणिपुरी, कोंकणी या नेपाली। तो यानी कि जब पंद्रह हो गई थी तो तीन और जोड़ दी गई तो कितनी हो गई, अट्ठारह हो गई ना। इस समय दूसरे संविधान संशोधन तक अठारह भाषाएं हो गई, जिनका महत्व बढ़ता गया। जो लोग कहते गए कि हमें संविधान में अधिकार चाहिए तो वो भाषाओं को जोड़ते चले गए। अब फिर 2003 में बानवेवा संविधान संशोधन हुआ, उसमें चार भाषाएं जोड़ी गई, मैथिली, संथाली, डोंगरी एंड बोडो। इनमें ज़्यादातर भाषा जो है ना वो जनजातीय क्षेत्र के हैं, याद रखिएगा। तो इससे आप याद कर सकते हैं, मैथिली, संथाली, डोंगरी और बोडो। तो अब पहले कितनी हो गई थी, अठारह हो गई थी ना, अठारह में चार जोड़ी कितनी हो गई, हो गई बाईस। तो टोटल बाईस भाषाएं हो गई तीन संविधान संशोधन के द्वारा। और कौन सी अनुसूची, आठवीं। कितनी भाषाओं का उल्लेख, बाईस भाषाओं का उल्लेख। इस चीज़ को याद रखिएगा। पहले कितनी थी, चौदह थी। बहुत इंपॉर्टेंट है इसलिए रिमाइंड करा दिया। अब बात करते हैं नवी अनुसूची की। जी हाँ, यहाँ से लेकर चार अनुसूचियाँ ये पहले हमारे संविधान में नहीं थी, ये संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ी गई हैं चारों अनुसूची, याद रखिएगा। पहले आठ थी अनुसूची, चार ये चारों जब जोड़ी गई तो बारह हो गई। यही चारों हैं जो बाद में जोड़ी गई हैं, याद रखिएगा दोस्तों। तो ये चारों में नवी जोड़ी गई भूमि सुधार से संबंधित है, दसवीं दल बदल से संबंधित है, दल बहुत बदल लेते थे लोग। ग्यारहवीं जो है वो पंचायतों से संबंधित है, हमारे गांव में जो ग्राम पंचायत वगैरह होती हैं। और बारहवीं अनुसूची, जब गांव आगे आएंगे तो नगर निकाय कैसे पीछे रहेंगे भैया, तो नगर निकाय जोड़ दिए गए। तो नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं। दसवीं याद कर बहुत आसान, दस से दस, दस से दल बदल याद रख सकते हैं।
अब आपको यही बात जो मैं पहले से बताती आ रही हूँ वही यहाँ पे एक बार और लिख दी गई है कि हमारे संविधान का निर्माण जो है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हुआ था, अंगीकृत किया गया था इस समय, लेकिन जो लागू हुआ था वो 26 जनवरी 1950 को हुआ था। ये हमारी प्रस्तावना में दिया हुआ है, आप इसको याद कर लीजिए फिर से। और वैसे भी प्रस्तावना की एक वीडियो है, आप जाके देख सकते हैं। आठ अनुसूचियाँ थी, फिर चार और जोड़ दी गई तो बारह हो गई, तो ये इसमें वही लिखा है। अब हम बात करेंगे नवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं में क्या क्या हुआ, क्यों जोड़ा गया ये सब। तो नवीं अनुसूची पहले जब संविधान संशोधन हुआ उन्नीस सौ इक्यावन, यहाँ पे एक नया क्वेश्चन मिल गया कि भारतीय संविधान में सबसे पहला संविधान संशोधन कब हुआ? उन्नीस सौ इक्यावन में। आ गया समझ में? यानी कि 1950 में हमने लागू किया, 26 जनवरी 1950, एक साल भी नहीं बीता, तुरंत ही इसमें एक संविधान संशोधन कर दिया गया कि इसमें ये ऐड करना चाहिए। इसके तहत क्या था, संपत्ति के जो अधिग्रहण का उल्लेख था। इसमें खास बात ये थी कि संपत्ति लोग अपना अधिकार समझ समझते थे, है ना, कि ये संपत्ति का हमारा जो है वो अधिकार है। तो उस अधिकार को जो है इन्होंने ये कह दिया कि नहीं, इसका अधिकरण का जो उल्लेख है इसमें दिया गया, इसमें यह है कि आप जो भी संपत्ति से संबंधित जो भी अनुच्छेदों का उल्लेख किया गया है अनुसूची में, उनको आप न्यायालय में चुनौती नहीं दे सकते। हमने जो भी नियम बनाया संपत्ति को लेकर कि संपत्ति आपकी अपनी प्रॉपर्टी नहीं होगी, इस पे पूरा अधिकार आपका नहीं होगा, ऐसे करके, तो इसको आप चुनौती नहीं दे सकते न्यायालय में। ये इसको क्या गया, देखा उन्होंने कि जो बहुत से अमीर लोग थे वो अपना अधिकार समझ रहे थे इस चीज़ को, तो इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए ये क्या, तो नौवीं अनुसूची इसीलिए जोड़ी गई। अब आते हैं दसवीं अनुसूची जो कि बावनवें संविधान संशोधन में जोड़ी गई बहुत दिनों बाद उन्नीस सौ पिचासी में, याद रखिएगा वो कब जोड़ दी गई, उन्नीस सौ इक्यावन में। पहली वो नौवीं अनुसूची, दसवीं को जोड़ने में बहुत टाइम लगा, उन्नीस सौ पिचासी में जोड़ी गई। दल बदल संबंधित जो प्रावधान थे उनसे संबंधित थी कि जो दल बदल लेते थे उनसे संबंधित है। फिर ग्यारहवीं अनुसूची कब जोड़ी गई, तिहत्तरवीं संविधान संशोधन में उन्नीस सौ बानवे में जो हुआ था, लेकिन लागू उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ, इसको याद रखिएगा। और इसमें पंचायती राज से संबंधित है ये। ये किससे संबंधित है दोस्तों, पंचायती राज से संबंधित है। <clears throat> जो पंचायती इलेक्शन वगैरह होते हैं उसके विषय याद रखिए, ये क्वेश्चन अक्सर आता है। उनतीस विषय हैं इसके। फिर सब सोचते हैं विषय कहाँ दिए थे, देखिए ये हैं विषय, याद रखिएगा उनतीस विषय हैं। फिर आ गया नगर निकाय वाला, बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई, मैंने बता दिया चौहत्तरवें, तुरंत ही बात, तिहत्तर के बाद चौहत्तरवें यानी कि तिरानवे, ये बानवे में, तिरानवे में लागू, दोनों एक साथ हुए। देखिए ये एक साथ लागू हुए, इसमें शहर, उसमें ग्रामीण क्षेत्र की बात है, इसमें शहरी क्षेत्र के जो स्थानीय निकाय हैं, नगर पालिकाएँ वगैरह जो नहीं होती हैं, कस्बे वगैरह और जो शहर होते हैं, इन सब के संबंधित है, याद रखिएगा। और इसमें विषय कितने जोड़े गए हैं इसको याद रखिए दोस्तों। तो इसमें विषय हैं जो वो अठारह विषय हैं, इस चीज़ को याद रखिएगा। इसमें जबकि उनतीस विषय हैं, ठीक है, और इस उसमें और इसमें कितने हैं, अठारह विषय, इन चीज़ों को याद रखिएगा। तो आपको समझ में आ गया होगा कि बारह अनुसूचियां हमारे कौन-कौन से संविधान संशोधन से बन के बढ़ के हुई हैं। पहले आठ थी, क्या-क्या हुआ, कितनी भाषाएं थी, फिर कैसे कौन-कौन से संविधान संशोधन से भाषाओं को जोड़ा गया, कि कौन-कौन सी भाषाएं जुड़ी। उसके बाद सारी अनुसूची के बारे में मैंने आपको पूरी जानकारी दे दी है दोस्तों। वीडियो में कुछ ऐसी भी मुझे नहीं लग रहा जो आप मुझे आपको रह गई होगी जानकारी। अगर रह गई है तो आप मुझे मैसेज के थ्रू बता सकते हैं। मैंने पूरी कोशिश की है आपको बहुत अच्छी नॉलेज देने की, और अगर जिन लोगों ने भी मेरी ये पूरी वीडियो देखी है उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद बहुत बहुत। और अगली वीडियो लेके आऊँगी आपको अनुसूची के बाद जो भी है, अगर मुझे लगेगा कि इसके बाद मुझे नागरिकता से संबंधित क्वेश्चन या लाने चाहिए तो वो लेके आऊँगी। इंतज़ार कीजिए दोस्तों, और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके ही जाएगा दोस्तों। मुझे मोटिवेशन की मुझे भी ज़रूरत होती है दोस्तों। तो चलती हूँ, मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।